जय मसीह की। मसीह परिवार, वचन जीवन कार्यक्रम में आप सभी को हम स्वागत करते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से और धन्यवाद देना चाहते हैं हमारे साथ में शामिल होने के लिए, परमेश्वर का वचन सुनने के लिए। वचन ही जीवन है, जीवन ही वचन है, क्योंकि बिना वचन के जीवन असफल है और परमेश्वर को प्रसन्न करना असंभव है। आमीन। इसीलिए परमेश्वर का वचन हमारे जीवन में बहुत जरूरी है, क्योंकि वचन ही के द्वारा हम आगे बढ़ते हैं, वचन ही के द्वारा हम परमेश्वर के विषय में या उसका जो वादा है हमारे लिए वो हम जान सकते हैं। याद रखना, अगर हम किसी से वादा करते हैं, हम किसी से प्रॉमिस करते हैं, वो वादा में जब वादा करते हैं उसमें किसी तरह का शर्त नहीं रहता है। याद रखना ये बात को, जब हम किसी से वादा करते हैं उसमें किसी प्रकार का शर्त नहीं रहता है और वो वादाओं को, एक वचन या एक वादा जब वादा रहता है, जब हम उसे पूरा करते हैं। संसार के लोग इस प्रकार से कहते हैं कि हम वादा करते हैं या प्रॉमिस को करते हैं तोड़ने के लिए, और वो झूठ बात है। याद रखना, क्योंकि परमेश्वर का वचन ऐसा कभी नहीं करता है, क्योंकि परमेश्वर जब हमसे किसी चीज का वादा करता है या अपना वचन को देता है, वो पूरा करता है हमारे और आपके लिए। इसीलिए बहुत जरूरी है जब हम किसी को वचन देते हैं या वादाओं को करते हैं, तो धर्मशास्त्र कहता है साम्स के किताब में 15 और 4 में कहता है कि चाहे हमें कितना पीड़ा आए, चाहे हमारा जीवन भी रून हो जाए या, या पीड़ा आए हमारे जीवन में, लेकिन हमें अपना वादाओं को पूरा करना है। आमीन। अगर हम देखते हैं कि परमेश्वर ने वादा किया था कि वो मनुष्य को बचाए, बचाएगा, और बचाने के लिए अपना वादा को उसने पूरा किया जब उसने अपने प्रेम के द्वारा प्रभु यीशु मसीह को दिया हम मनुष्य के लिए, कि उसके द्वारा हम जीवन प्राप्त कर सके। सी हम देखते हैं कि जब प्रभु यीशु मसीह जीवन, जब इस संसार में आए, जब वो पीड़ा से गुजरा, क्या उसका पिता को वो पीड़ा नहीं, वही वो दर्द नहीं हुआ होगा? हुआ होगा, लेकिन उसका जो वादा था कि मेरे बेटे के द्वारा, उसके क्रूस पे चढ़ने के द्वारा, उसके लहू के द्वारा मनुष्य का जीवन जो है या मनुष्य उद्धार को पाएगा, वो वादा को किया, वो पूरा को किया। और हर एक उसका वादा प्रभु यीशु मसीह में जो आशीष हमें मिलता है वो भी पूरा होता है। ये बात को भी याद रखना प्यारे लोग, पुराने नियम में जब लोग परमेश्वर का आशीष प्राप्त करना चाहते थे तो उस उन, उन लोगों को कुछ कार्य को करना पड़ता था, इस उसके बाद में आशीष मिलता है। आज हम नए सीरी से जन्म लिया या नए नियम में जीते हैं, हमें कुछ करना नहीं पड़ता है कुछ पाने के लिए, हमें सिर्फ विश्वास के द्वारा उसे लेना है। हर एक वादा जो परमेश्वर ने हमारे और आपके प्रति किया है उसे हमें लेना है। उसे हम जब देखते हैं धर्मशास्त्र में, उसे हम लेते हैं अपने जीवन में, और जो आशीष हमें प्राप्त होता है उस आशीष को लेकर जो परमेश्वर ने कहा उसे हम करते हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं कि मैंने जो वादा के विषय में कहा, कहता हूं, अगर हम देखते हैं, अगर मैं एक शादीशुदा जीवन को भी हम देखते हैं, उसमें भी हम एक पति एक पत्नी से वादा करते हैं। वो वादा तोड़ने के लिए नहीं, निभाने के लिए है। और वो कहता है कि जब तलक मृत्यु हम दोनों को अलग नहीं करता तब तलक हम एक दूसरे के साथ में इस वादाओं को पूरा करेंगे। इसी प्रकार से हम देखते हैं कि जब हम प्रभु यीशु मसीह को अपनाते हैं, उस प्रकार से अपनाते हैं कि हम एक दूसरे में बस गए हैं, या ऐसा होना चाहिए जैसे हम कहते हैं कि पति और पत्नी two flesh, two people but one, one, one flesh ना बोले दो लोग जो एक हो गए हैं। उसी प्रकार से जब हम प्रभु यीशु मसीह को अपनाते हैं तो हम दो लोग जो थे, मैं और प्रभु यीशु मसीह, वो एक हो चुके हैं। और उसी तरह से हम अपने जीवन को व्यतीत करते हैं कि जो यीशु कहता है वो हमारा सर है, वो हमारा हेड है, वो, वो हमारा अगुवाकार है। और जो वो कहता है हम मसीह लोगों को क्या करना है, कमिट, अ, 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 क्या कहते हैं, सब्जेक्ट ना, जो, जो हमें उसके वादाओं को पूरा करना है, सपोर्ट करना है जो वो कहता है, और उसी प्रकार से चलना है। तो हम देखते हैं कि ये, ये जो तोजित का वचन था, मैं, मैं ये कहना चाहता हूं कि हम लोग भी मसीह लोग अगर किसी से वादा करते हैं, मसीह लोग अगर, अगर, अगर प्र-, अ, प-, यीशु मसीह की तरह जीवन बिताते हैं तो क्या होता है कि हम में मसीह दिखलाता है। आज अगर हम किसी आन पड़ोसी, अपने परिवार या जहां पर हम नौकरी करते हैं, अगर हमें यीशु मसीह के विषय में बतलाना है, यीशु मसीह के विषय में दिखलाना है, तो स्वयं प्रभु यीशु मसीह प्रकट नहीं होगा। जिस, अ, अगर हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह जब, जब आया था, वो म-, मनुष्य रूप धारण कर कर आया, अपने कार्य को खलास किया और फिर वो स्वर्ग लौट गया। आज प्रभु यीशु मसीह को अगर दिखलाना है, वो मुझे और आपको दिखलाना है। अपने जीवन में जिस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह इस धरती पर अपने जीवन को व्यतीत किया, उसी प्रकार से हमें और आपको व्यतीत करना है, और वो जीवन है परमेश्वर का प्रेम। आमीन। तो आज का जो हमारा विषय है वो है परमेश्वर का प्रेम भय को दूर भगाता है। परमेश्वर का प्रेम भय या डर को दूर भगाता है। क्या होता है कि जीवन में जहां पर हम रहते हैं, कभी कभी काल ऐसा होता है कि मनुष्य जो मसीह लोग है वो डर के अपने जीवन को व्यतीत करता है कि कहीं मेरा पड़ोसी ना जान जाए कि मैं मसीह विश्वासी हूं या मैं क्रिश्चियन हूं, कहीं मेरा जहां पर मैं नौकरी करता हूं कहीं वो लोग ना जान जाए, अगर वो लोग जान जाएंगे तो मेरे विषय में क्या कहेगा, या शायद मुझे देखकर जलेगा, या मेरे विषय में ऐसे बातों को करेगा जो जो सुनने में अच्छा नहीं है। ये भय जीवन में आता है और बहुत सा भय है जो मैं बतलाऊंगा, लेकिन मुझे ऐसा मेरे आत्मा में ऐसा आना आता है कि मैं ये बात को तेजित करूं कि हम लोगों को जो या या आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंट जो होना चाहिए कि मैं मसीह हूं या या मैं क्रिश्चियन हूं, बिलीवर हूं, पर यीशु मसीह का विश्वासी हूं, वो या वो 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 याव से मैं अपने जीवन को व्यतीत करना। क्यों हम डर के व्यतीत करते हैं? क्योंकि अगर हम गलती को करते हैं तो लोग क्या कहेंगे, हम ये सोचते हैं, या हम अपने जीवन को जो जिस प्रकार से जो सेकुलर वर्ल्ड जो कहते हैं ना, वो अपने जीवन को व्यतीत करते हैं, उस तरह से हम व्यतीत करना चाहते हैं। जो संसार में लोग हैं हम चाहते हैं कि उसके हम मिक्स होकर उसी तरह से व्यतीत करें, क्यों लोग जान ना जाए कि मैं यीशु मसीह का विश्वासी हूं। नहीं, लेकिन यहां पर कहता है कि परमेश्वर का प्रेम, परमेश्वर का प्रेम भय को दूर भगाता है। अगर हम अपने निगाह को परमेश्वर के प्रेम में लगाएंगे तो क्या होगा प्यारे लोग, कि हम यहोवा के साथ अपने दृढ़ता से यह कह सकते हैं कि मैं मसीह का विश्वासी हूं, मैं मसीह यीशु मसीह के पीछे चलता हूं, यीशु मसीह मेरे जीवन का स्वामी है, यीशु मसीह मेरे मेरे परिवार का आ, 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 प्रभु है, यीशु मसीह मेरे घराना घराने का प्रभु है और उसके पीछे मैं चलता हूं। जो यीशु कहता है वही मैं करूंगा, या नहीं कि जो संसार कहता है। प्यारे लोग, मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर हम परमेश्वर के प्रेम की ओर देखेंगे तो हम भय से दूर रहेंगे। सिद्ध प्रेम ना, अगर हम देखते हैं कि सिद्ध प्रेम, बहुत से लोग जो अगर हम लोग देखेंगे, पढ़ेंगे यूहन्ना के, चलो पढ़ते हैं पहले यूहन्ना के किताब पहला यूहन्ना चार और अठारह में ये कहता है, फर्स्ट जॉन फोर एटीन में कहता है कि परमेश्वर प्रेम में भय नहीं होता, पर प्रेम में भय नहीं होता, वरन सिद्ध प्रेम भय को दूर भगाता है, क्योंकि भय का संबंध दंड से होता है। सी, भय जो है उसका संबंध या जो डर हमारा रहता है दंड से कि, कि, कि क्या हमें सजा मिलेगा, क्या लोग, सी सजा ये होता, ये होता है कि जब हम लोगों से बतला देंगे कि ओ मैं, मैं यीशु मसीह के, अ, व्यक्ति हूँ या यीशु मसीह मेरा जीवन का प्रभु है, तो हम उस दंड की भय में जिएंगे कि लोग मुझे क्या कहेंगे। सी, मुझे याद है कि जब हम, अ, छोटे थे और गांव में जब प्रभु यीशु मसीह को अगर अपना लेते थे तो क्या होता है कि लोग जो गांव के लोग हैं हर एक तरह के बातें करते हैं। अगर धर्मशास्त्र लेकर चलते हैं तो देखा बोली वाह देखो लेके चले, बोले बुक लेके चले। सी, उस समय हम छोटे थे, लेकिन जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स थे, जो आजा आजी थे ना, पहले माता पिता थे, जब वो, because उस समय तो ट्रांसपोर्ट नहीं थे ना, तो अगर हमें कलीसिया को जाना है तो हम लोग के रास्ता से निकल कर पैदल चल कर जाना था। तो अगर हम पैदल सन-, अ, इतवार को अगर जाते तो लोग देखते कहाँ जाए, चेत जाए। सी, लोग बहुत तरह के बातें करते थे, लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहूंगा इस समय प्रभु को, क्योंकि उसने वो, वो दृढ़ता की या जो, आ, आ, भय का आत्मा हमारे परिवार को नहीं दिया, लेकिन वो याव से कलीसिया को जा सकते थे। उसी प्रकार से हम लोग जो छोटे-छोटे बच्चे थे साथ में चलते थे, जाते थे, ठीक। लेकिन क्या होता है, क्यों वो, वो याव से कलीसिया को जाते थे? क्योंकि उन लोगों ने, या हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स थे, माता पिता थे, उन लोगों ने परमेश्वर का प्रेम को देखा और उस प्रेम के द्वारा डर या भय को दूर भगाता है। उन लोगों ने ये नहीं देखा कि क्या सजा मिलेगा या गांव के लोग क्या कहेंगे, नहीं, उस, उन, उन बातों पे भय नहीं लेकर आया, लेकिन ये देखा कि परमेश्वर हमसे प्रेम रखता है। और हम देखते हैं कि यहाँ पर कहता है कि प्रेम में भय नहीं होता, परमेश्वर के प्रेम में भय नहीं होता है, वरन सिद्ध प्रेम, सिद्ध प्रेम ना, परफेक्ट लव कहता है। हु है, किसके पास है सिद्ध प्रेम? क्या हमारे और आपके पास है सिद्ध प्रेम? नहीं, परमेश्वर के पास जो है, परमेश्वर खुद प्रेम है, वो सिद्ध प्रेम है। और जब सिद्ध प्रेम रहता है, भय को दूर भगाता है। वो प्रेम आज हमें और आपके हृदय में उड़ेला गया है पवित्र आत्मा के द्वारा। जब हम यीशु मसीह को अपनाए तो वही सिद्ध प्रेम, वही परफेक्ट लव आज हमारे और आपके जीवन में, उसके जो वो प्रेम हमारे जीवन में रहेगा, उस प्रेम की ओर हम देखेंगे तो क्या होता है, हर एक भय को वो दूर भगाएगा। आमीन, वो दूर भगाता है, क्योंकि भय का संबंध दंड से होता है, और जो भय करता है, और जो भय करता है वह प्रेम में सिद्ध नहीं हुआ है। अगर हम दंड की, दंड की आज्ञा से भय करते, एक, अगर हम देखते तो यह वचन कहता है वो, वो दंड जो था, वो जो नरक जाने का, जिस जो पाप से धुले नहीं थे, या, जो, जो परमेश्वर के विरोध में थे, वो लोग परमेश्वर को पाकर भी भय में जी रहे थे कि कहीं परमेश्वर मुझे दंड ना दे दे, राइट। लेकिन लोग जीते हैं ड-, दंड की भय में, लोग जीते हैं बीमारी के भय में जीते हैं कि आसपास बीमारी है कि ये ये बीमारी मुझे ना पकड़ जाए। मैं ये नहीं कहता हूं कि आप अपने आप को तैयार ना रखें या आप अपने कौन क्या कहते हैं कि जुम्मा जिम्मेदारी को लेना ना। अगर कहता है कि मास्क पहन लो, भाई मास्क पहन लो, अगर ग्लव्स पहनना है ग्लव्स पहन लो। अभी कहता है इस समय पर अगर हम देखते हैं कि जो जो वेदामैन है या जो हेल्थ डिपार्टमेंट है वो कहता है कि आप बारिश में भीजना नहीं। क्यों नहीं भीजना? इसका कारण है कि जो वोल्केनिक हुआ है पैसिफिक में और उसका जो एसिडिक है हो गया है और जो बारिश होता है वो लेकर आता है, हमारे शरीर में लगेगा, वो हमें हार्म करेगा। इसीलिए अगर हम देखते हैं कि बारिश होता है तो जरूर अपने छतरी को ले ले, ठीक है। लेकिन याद रखना, अगर कोई मिस्टेक से या कुछ वो बारिश आपको लगता है तो हमें भय को नहीं लेके आना है, क्योंकि परमेश्वर खुद परमेश्वर वो हमारा डाल है, ठीक। जैसे नमूने के तौर पर अगर देख ले, तूफान चलता है और आप कहोगे कि नहीं तूफान चले, हमें किसी चीज का डर नहीं है, मुझे घर से बाहर हम सकता जाए के खेले, घर से बाहर जाकर हम घूम सकता है। मैं ये कहना चाहूंगा, शायद अगर किसी टिन किसी का रूफ अगर उड़ा वो आपको आधा कर देगा, ठीक। लेकिन अगर आप घर के अंदर है और किसी कारण से आपका रूफ उड़ गया या कुछ गिरता है, वहां पर परमेश्वर रहता है आपको बचाने के लिए, ठीक। यानी कि हम ओवर स्मार्ट नहीं बन जाए, लेकिन परमेश्वर के अ, अ, अनु, अ, या जो कुछ हमें दिया है उसके अनुसार हम चले, रिस्पॉन्सिबल रहे हम, ठीक। यहां पर कहता है, जैसे हम देखते हैं कि लोगों का जो भय रहता है, वो भय जो दंड का भय रहता है, बीमारी का भय रहता है, लोगों भय भय करते हैं लेक के लिए या कमियां के लिए वो भय करता है कि ओ हमें कमी हो जाएगा अगर हमें दे देंगे ना, अगर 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 किसी समय देने के बाद आता है, हम देखते हैं कि किसी की जरूरत है और हम कहेंगे देंगे कि अगर मैं उसे दे दूंगा तो मेरे पास कमी हो जाएगा, मेरे पास नहीं रहेगा। सी वो एक भय है, लेकिन देने में वो सामर्थ्य है। अगर हम देखते हैं देने में वो सामर्थ्य है कमी को दूर करने के लिए, क्योंकि जब हम देते हैं हम प्रेम से देते हैं और प्रेम में भय नहीं रहता है कमी के लिए, इसीलिए देने में वो सामर्थ्य है आशीष पाने के लिए। हालेलुया। लोगों को भय रहता है कि हमारा जो शादीशुदा जीवन है वो ना टूट जाए, तो वो डरता है कि मैं कुछ गलत ना कह दूं, कि मैं किसी ये ना कर दूं, कहीं मेरा विवाहित जीवन ना टूट जाए। सी अगर हम भय में अपने जीवन को व्यतीत करेंगे, क्या होगा कि भय के द्वारा हम ऐसे ऐसे शब्दों को कह देंगे जो शब्द शैतान को, को, को हम मौका देता है अपने जीवन में काम करने के लिए। इसीलिए मैं ये नहीं कहता हूं कि भय नहीं आएगा, अविश्वास नहीं आएगा, कुछ समय पर आएगा, लेकिन जब वो आता है उसे हमें परमेश्वर के वचन से डील करना चाहिए, परमेश्वर के वचन से उसे भगाना चाहिए। कैसे? जब हम परमेश्वर का प्रेम अपने प्रति देखेंगे कि परमेश्वर ने हमें प्रेम किया, अपना इकलौता बेटा को भी ना छोड़ा, तो क्या वो हमें अच्छे-अच्छे वस्तु देने में रोकेगा? क्या वो हमें बचाने के लिए रोकेगा? कभी नहीं, क्योंकि इसीलिए हमें उसका प्रेम में बना या उसका प्रेम को देखना जरूरी है। ठीक, फिर पर लोग क्या कहते हैं कि जो भय लेकर आता है कि हमारे बच्चे हमें छोड़ कर ना चला जाए ना। बहुत से माता पिता रहता है कि वो भय लेके आता है कि जब हम बूढ़े हो जाएंगे हमें कौन देखभाल करेगा, क्या हमारे बच्चे हमें छोड़कर चला जाएंगे। और फिर जो, जो, जो बच्चे रहते हैं वो भी भय लेके आता है कभी कभी कि क्या मेरा माता पिता भी हमें छोड़ कर ना चला जाए। या बहुत समय ऐसे होता है कि जब माता पिता अलग हो जाते हैं, शादी विवाहित जीवन में अलग हो जाते हैं, तो जो, जो, जो क्या कहते हैं उसे, जो आ, उसमें जो अगर कोई पिसाता है ना, अगर कह दे, तो वो बच्चे लोग हैं जो सफरिंग को लेकर आता है, क्योंकि वो किसके साथ जाएगा, माता के साथ या पिता के साथ। कभी-कभी बच्चे लोग भी डर लेकर आते हैं अपने जीवन में कि कौन मुझे देखभाल करेगा, मेरा जीवन कैसे आगे बढ़ेगा। सी, बहुत से लोग डरते हैं अंधियारा से। अंधियार अगर हो गया, रात का अंधेरा से लोग डरते हैं। याद रखना, माता पिताओं को मैं ये कहना चाहूंगा, बहुत समय मैंने सुना है, मैंने देखा है कि जब अंधियार रहता है या बच्चे लोग जब कभी बदमाशी करता है, बहुत से ना खेलते हैं, कूदते हैं, आ, दौड़ते हैं, तो माता पिता अगर उन लोगों को कहता है कि बैठ जाओ तो बच्चे बैठते नहीं। तो क्या कहता है कि ए, ऊ रूम में नहीं जाना, ऊ रूम अंधेरा है, उस रूम में नहीं जाना, वहां बुड्ढा है, बोले ऐसे बताइए, कोई ऐसा वस्तु है जिसका नाम लेगा, वहां है नहीं कुछ, लेकिन वो शब्दों से एक ऐसा पिक्चर जो, जो, जो प्रिंट कर देता है बच्चों के मन में कि वो जब बढ़ते ही रहता है, वो जो पिच्चा है उसे दिखलाता है कि ये हम अं-, अंधेरा है, अकेले उस रूम में नहीं जाएगा। सी, वो भय जो रहता है वो लेकर आता है। जीवन में छोटे बच्चे जब बढ़ते हैं भय से बढ़ते हैं। अगर बहुत से लोग, बहुत से माता पिता, ए वहां नहीं जाना, कॉकरोच है बोले, इतना बड़ा चीज एक बड़े बच्चे को देखो और उसे देखो, बहुत छोटा है उसके ताल्लुकात में, लेकिन जब भय लेकर आता है तो बच्चे जब बढ़ते भी हैं, बढ़ जाते हैं, सोलह सत्रह साल के हो जाते हैं, बीस साल के हो जाते हैं, तो भी वो एक कॉकरोच से डरता है। क्यों? क्योंकि जब वो छोटे थे माता पिता ने उनके जीवन में, उनके मन में डर बैठा दिया। इसीलिए मैं कहना चाहूंगा कि जब हम परमेश्वर के प्रेम में देखते हैं, हम प्रभु यीशु मसीह को अपनाते हैं, अपने जीवन को नया ती-, रीति से जीवन बिताते हैं, तो हमें भय, because क्या होता है कि यीशु मसीह से पहले हम सब लोग भय के जीवन बि-, बिताते थे। भय ये भी रहता है कि क्या होगा, कल क्या होने वाला है, आज तो हम जी लिया, कल क्या होगा, या मैं, आ, आ, मैंने मरने के बाद क्या होगा, क्योंकि किसी तरह का आशा ही नहीं थे जीवन में। लेकिन जब हम यीशु मसीह को अपना लेते हैं, हम याव से कह सकते हैं अगर हम जीते हैं तो प्रभु यीशु मसीह में जिएंगे, अगर हम मरेंगे तो भी हम प्रभु यीशु मसीह में मरेंगे, क्योंकि अगर इस शरीर से हम निकलते हैं तो प्रभु, प्रभु परमेश्वर का हम आमने सामने रहते हैं। अगर हम इस बातों को नहीं जानेंगे तो भय में अपने जीवन को व्यतीत करेंगे। लोग बहुत समय लोग चाहते हैं कि ओ मैं प्रभु यीशु मसीह से मिलना चाहता हूं, मैं प्रभु यीशु मसीह के साथ रहना चाहता हूं, लेकिन अगर वो मृत्यु के नजदीक आते हैं तो वो डर जाते हैं, ओ कहीं हम मर ना जाए। अरे भाई, अभी आपने तो कहा कि मैं यीशु मसीह के मिलना चाहता हूं, यीशु मसीह को देखना चाहता हूं, यीशु मसीह के साथ में रहना चाहता हूं। अगर आप इस शरीर में रहोगे तो उसे आप देख नहीं पाओगे, अगर इस शरीर से निकल जाओगे और उसके पास रहोगे तो देख पाओगे। सी, याद रखना इस बात को, भय से हमें दूर होना है। और वो कब होगा? जब हम परमेश्वर के प्रेम को देखेंगे अपने जीवन में। आमीन। परमेश्वर को प्रेम को अपने जीवन में देखेंगे तब भय से हम, अ, निकल जाएंगे। मैं फिर से पढ़ना चाहूंगा फर्स्ट जॉन 4:18, यहां पर कहता है प्रेम में भय नहीं होता, वरन सिद्ध प्रेम भय को दूर भगाता है। सिद्ध प्रेम, perfect love cast out all fears. आमीन। आज मैं यहीं समाप्त करूंगा। अब अगले सप्ताह यहीं से मैं फिर शुरुआत को करूंगा और ये देखेंगे कि परमेश्वर या, या परमेश्वर का प्रेम भय को दूर भगाता है। मैं इस समय आप सभी के लिए प्रार्थना करना चाहता हूं। अगर आप किसी भी समस्या से गुजरते हैं, आप अगर बीमारी आपके शरीर में दिखता है, तो मैं ये कहना चाहूंगा कि आप बीमारी को मत देखिए, लेकिन प्रभु यीशु मसीह को देखिए, जो आपके लिए उसने सजा को सहा ताकि आप सजा से रहित हो जाएंगे। आमीन। तो मैं चाहूंगा कि आप अपना हाथों को उठाए इस समय, आ, स्क्रीन की तरफ करें, ताकि हम, चाहे हम यहाँ पर आज है और आप अपने घर पर हो, लेकिन प्रार्थना में हम एक दूसरे के साथ में हैं। आमीन। तो हम प्रार्थना करें।
स्वर्गीय पिता, हम आपको धन्यवाद देते हैं इस समय के लिए, इस वचन के लिए, और जितने सुनने वाले हैं प्रभु, मेरा प्रार्थना ये है कि आप उस इन लोगों को जो समझ का आंख है प्रभु वो खोलना, ताकि वो देख सके आपका प्रेम उन इन लोगों के प्रति, आपका प्रेम जो इन लोगों के प्रति यीशु मसीह को इस धरती पर लेकर आए और यीशु मसीह के द्वारा या उसके खोड़े खाने से चंगाई को प्राप्त भी हुआ है। इसलिए मैं ये कह सकता हूं याहो के साथ, बीमारी का आत्मा इस समय यीशु मसीह के नाम से हर एक सुनने वाले के शरीर से निकल कर चला जाए। चाहे बीमारी तेरा कोई भी नाम हो, इस समय तू यीशु के सामने घुटना को टेकता है और तू निकल कर जाता है और लौट कर फिर इन लोगों तक तू छू ना पाएगा। यीशु धन्यवाद आपके लहू के, के लिए जो आपके बच्चे लोगों को ढाक के रखता है। धन्यवाद है यीशु के पवित्र नाम से, आमीन।
एक बार फिर आपको हम धन्यवाद देते हैं हमारे साथ जुड़ने के लिए। लेकिन सबसे अच्छा उपहार और आशीष जो परमेश्वर देता है वो है अनंत जीवन। वो अनंत जीवन और पाप क्षमा यीशु पर विश्वास करने से ही आता है। तो अगर आप यीशु पर विश्वास करना चाहते हो पूरे हृदय और दिल से, उसको अपना आत्मा देना चाहते हो और आज से उसके पीछे होना चाहते हो, बपतिस्मा लेना चाहते हो, कलीसिया जो, अ, को ज्वाइन करना चाहते हो या उसमें शामिल होना चाहते हो, वो शुरू होता है आज और अभी जब आप इस प्रार्थना को हमारे साथ करोगे। तो हमारे साथ प्रार्थना कीजिए, मन से विश्वास कीजिए और कहिए, दयावान पिता, मैं विश्वास करता हूं तेरे पुत्र यीशु पर। यीशु, तू मेरा प्रभु है, तू मुझे आज मेरे पापों से मुझे क्षमा दिला, मेरे दिल में आ, अपने आत्मा से भर। मैं विश्वास करता हूं कि तू स्वर्ग से आया, मेरे पाप के लिए मरा और तीसरे दिन जी उठा, फिर से आने वाला है। मुझे मदद कर, आत्मा से भर, विश्वास में चला, यीशु के नाम से, आमीन। अगर आपने वो प्रार्थना किया है, मेरा पूरा विश्वास है आप अगर दिल से किया है, आपके सारे पाप क्षमा हुए, आप एक नए जीवन, नए सृष्टि बने हो। तो मैं चाहता हूं अगर आप हमें संपर्क करोगे, हम लोग आपको मदद करना चाहते हैं ये विश्वास के कदम में या विश्वास के जीवन में चलने के लिए। और आपको हम उत्तेजित करते हैं, कलीसिया ढूंढिए, बाइबल को पा-, पाइए, बाइबल पढ़िए और अपने विश्वास में मजबूत बनिए और अपना जीवन यीशु के लिए जिए। धन्यवाद एक बार फिर आप हमारे साथ होने के लिए। परमेश्वर आपको बहुतायत से आशीष दे और ये हमेशा याद रखना कि यीशु मसीह ही प्रभु है।
Learn more from God's Word and send us your prayer request by visiting our website www.jclm.org.
Org, or you can like our Facebook page, Jesus Christ is Lord Ministries, to keep up with the Now Word of the Lord for the season. Follow us on Instagram, JCLM Fiji. Better still, subscribe to our YouTube channel, JCLM Fiji, to receive the latest teaching of God from the ministry. If you like to host Brother Brian for teaching and ministering at your church or host a conference, you can contact our church office 3315202.